नमस्ते दोस्तों आप सभी कस्वागत हमाई YouTube चैनल पंडित ब्रोज में जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि हम आपके लिए काफी इंटरस्टिंग और काफी शोकी और काफी सस्पेंस वरी वीडियो लाते हैं दोस्तों दोस्तों आज के भी जो वीडियो है काफी मतलब इस व इक हैवानात की तरह एक हैवान है उसे एकवान है मगर बाज मुफकरीन के मताबिक बंदर की पैदाईश आम जानवरों की तरह नहीं हुई बलके वो एक तबदील शुदा मखलूक है। उनके मताबिक आज से हजारों साल कबल हजरत दाउद अलही स्लाम की कौम बनी इसराईल ने जब अल्ला की नाफर्मानी की तो बतौर सजा उन्हें बंदर और सूर बना दिया गया था। इस सक्त अजाब का जिकर कुरान मजीद की आयतों में भी मिलती है। तो क्या आज इस जमीन पर जो बंदर मौजूद हैं वो कौम बनी इसराईल की नसल से हैं जो आज तक इस अजाब में मुटला हैं। इस बात में कितनी सचाई हैं हम इस वीडियो में जानेंगे। पुरान करीम में बहुत सी कौमों के लिए ऐसे वाकियात बयान हुए हैं जिन में उनके गलत आमाल और अल्ला तबारक वतला के एहकाम हुदूद से तजावीज की वजह से उनको अजाब इलाही का सामना करना पड़ा। इस सिल्दा में एक मशहूर और अबरतनाक वाकिया अस्थाब सबत का है। ये वाकिया यहुदियों की एक बस्ती से तालू करता है। ये वाकिया हदरत दाओद अल्हिससलाम के दोर का है। उस जमाने में हदरत याकूब की ओलादे जो बनी इसराईल कहलाती थी उनकी आबादी लाकों में थी। जो अर्ज फलस्तीन और यरोशलम में आबाद थे। उनमें से एक कबिला बनी इसराईल से इलाहिदा होकर एक जरिया के किनारे ईला नामी बस्ती में आबाद हो गए। उन लोगों की तादात सतर हजार के करीब थी। और ये नहायत ही सरकश और नाफरमान लोग थे। इन लोगों ने अकसर काम एहकाम तौरेत के खिलाफ शुरू कर दी। तौरेत के मताबिक हराम करदा चीजों को इन में कसरस से मचलिया मौजूद थी। लहाज़ ये लोग इस जरिया से मचलिया पकड़ते और उने बतौर घज़ा इस्तमाल करते थे। नेज इन मचलियों की खरीदो फरूखत भी किया करते थे। लहाज़ अल्ला ने उन्हें एक आजमाईश में डाला। हजरत दाउद अल लावा दूसरे दिनों में मचलिया पकड़ने की उन्हें इजाज़त थी। लहाज़ अधरत दाउद अल्यूद के हुक्म से इस कौम ने इतवार से जुमा तक मचलिया पकड़ना शुरू कर दी। मगर हफ़ते को मचलिया दरिया में ज्यादा होती और बाकी के छे दिन कम ह होती हफ़ते के दिन जब भी दाउद अल्यूद की कौम दरिया के पास आती तो इतनी ज्यादा मचलिया देखकर उनका दिल बे इमान हो जाता शैतान ने उनके इस लालच का फाइदा उठा कर उनको उकसाना शुरू कर दिया और उन्होंने सोच लिया कि सनीचर को वो दरिय में जाल लगा दिया करेंगे और इतवार को पकड़ लिया करेंगे इस तरह कुछ लोगों ने जाल लगा लिये और कुछ लोगों ने छोटे छोटे होस घर तक बना लिये और इस होस का धरिया तक रास्ता बना दिया हफ़ते के दिन जब मचलिया इन होस और जाल में आ जात इन में हफते के दिन अगर मचली फस्ती हैं तो ये शिकार हफते के दिन का होगा अल्ला के अजाब से डरो, अल्ला की नाफर्मानी ना करो वो लोग इन लोगों का मजाक उड़ाने लगे कि हमारी जो मर्जी होगी हम वो करेंगे तो यूँ अल्ला के उन नेक बन्दों ने बस्ती के बीच में एक डिवार को कड़ा कर दिया और ये हुक्म नाफिफ किया कि अल्ला की नाफर्मानी करने वाले इस तरफ हो जाएं और हम जो अल्ला के फर्माबरदार हैं इस तरफ रहेंगे वो सारे लोग बार बार उनसे कहते रहे ऐ लोगो अल्ला से डरो कौम समूद और कौम लूत का जो हश्र हुआ इसको याद करो अल्ला की नाफरमानी ना करो वरना तुम पे भी कोई अजाब आ जाएगा वो सारे नाफरमान जिनकी तादाद 12,000 के आसपास थी सब हंसते रहे और कहने लगे ये तो सब किताबी बाते हैं हम पे कोई अजाब नहीं आएगा बस जैसे ही वो ग्रो दो हिसों में तक्सीम हो गया एक वो जो अल्ला के फर्माबरदार थे और दूसरे वो जो अल्ला के नाफरमान बंदे दिवार के उस तरफ थे वो नाफरमान पूरी रात हंसते रहे मजाक उड़ाते रहे और अल्ला के खास बंदे दिवार के उस तरफ अल्ला से माफी मांगते रहे अगले दिन जैसे ही सुबा हुई वो नेक सलह इंसान उठे उन्होंने महसूस किया कि दिवार के उस तरफ से किसी इनसान की आवाद नहीं आ रही थी जैसे ही दिवार के उस तरफ चड़ कर देखने लगे तो देखा कि सारे के सारे लोग बंदर की शकल में तब्दील हो चुके थे और बंदर की हरकतों को अंजाम दे रहे थे उन लोगों मेंसे जो उनके रिष्टेदार थे उन्होंने उन बंदरों को कपड़ों से अपने अपने रिष्टेदारों को पहचाना और चीख के रोने लगे अल्ला से मौफी मांगने लगे लेकिन अल्ला का अजाब जब आता है तो वो होकर रहता है वो बारह हजार लोग जो बंदर बन चुके थे कुछ भी खाप ही नहीं पा रहे थे और यूं तीन दिन बाद वो सब इस अजाब में आकर हलाक हो गए अल्ला का अजाब बहुत ही सक्त होता है और नाफरमान और सरकश लोगों के लिए जब अजाब इलाही का फैसला हो जाए तो अल्ला के हुक्म से पूरी कौम इस तरह हलाक हो जाती है कि वो आने वाले लोगों के लिए एक अबरत बन जाती है बहर हाल ये नजरिया के मौझूदा बंदर उन लोगों की उलादे हैं जिन पर अजाब आया था ये गलत है क्यूंके उन से पहले भी दुनिया में बंदर मौझूद थे और सही रिवायतों के मुताबिक बनी इसराइल की ये कौम जब बंदर में तब्दिल हो गई थी तो तीन दिनों तक यूँ ही जिन्दा रहे और फिर रोते रोते सारी कौम मर गई लहाजा उनकी नसल आगे नहीं बड़ी जो गोड थे रोंन उनको सजा दिया उनको बंदर बना दिया हाँ दोस्तों जैसे कि इस वीडियो में टािटल है कि मतलब हम वीजाव क्यों बनी तो स्टार्टिग निसे वाकिये में बताया है कि जो जो बंदर हैं आप आपने बंदर देखे होंगी कि यह उनकी ही कौम है इ जब उन्हों ऐसा इसा मंदल जब अजब आया उनके गोड का तूं के ये बखा कि वो बस तीन दिन तक सर्वाइव कर सके तो अनके बाद उनके बाद तुनिवी जो बंदर बने थे वो सब की महत अज़ को चुकी में करा ने था क्योंकि जब वो कही जो गई जो गई तो नदी लिए थी नदी में मचलियां हुआ करती तो उनको गुजारते के लिए मचली को खाना था और पालना भी पर बेचा भी करा करते मगर हफते का एक दिन ऐसा था जहा ना पकड़नी थी अर वह तो आज़ा से सनिचर का दिन दोस्तों पर जो ऐसे लोग थे वह उनका जो वह था उ साथान ने उनको देखा उनके मन में लाला चाहिए और उनके दो तुकड़े होगे दोस्तों पर एक में उनका जो हुकुम बानते थे और दूसरा था उनको हुकुम ने देखा कि जितने भी जो अलग जो हो चुके थे में दोस्तों सारे बंदर बन चुके थे वह अनके परिवार के छो लोग ते हुक और जो ऐनको उनके भी जो पारिवार के यह थानों तीनने रहिंगे वह सारक हो. तो दोस्तों यह थी आज की वीडियो अगर आपको पसंद लाइक करें शेर रहें सब्सक्राइब करें और दोस्तों कमेंट शेक्षिन उजरू बताए आपको यह वीडियो कैसी लगी नमस्ते दोस्तों